गुड इवनिंग दोस्तों, कैसे हो आप सब? होप सो सब अच्छे होंगे। 28 जनवरी 2019 की करंट अफेयर एक्सप्रेस में आप सबका स्वागत है और आज हम देखेंगे 28 जनवरी कौन कौन से करंट अफेयर हमारे लिए इम्पोर्टेंट हो सकते हैं। दो दिन की छुट्टी के बाद हम फिर से करंट अफेयर एक्सप्रेस के साथ आप, आपसे जुड़ रहे हैं, तो इसमें दो दिन के करंट अफेयर भी हम कवर करेंगे। सबसे पहले तो हम रिपब्लिक डे से संबंधित बातें करेंगे। रिपब्लिक डे की थीम क्या थी, रिपब्लिक डे पर कौन चीफ गेस्ट थे, उससे संबंधित कुछ फैक्ट्स कवर करेंगे। इसके अलावा हम भारत रत्न पुरस्कार, पद्म पुरस्कार, इसके बारे में बात करेंगे। कौन से ट्रांसजेंडर महिला को पद्म पुरस्कार दिया गया है पहले, ये सारे के सारे फैक्ट्स इसके अंदर हम देखेंगे। तो सत्तरवां गणतंत्र दिवस हम सब ने मना लिया काफ़ी उत्साह और जोश और उमंग से। इस बार के जो गणतंत्र दिवस मनाया गया उसकी जो थीम थी वो क्या थी, गांधी जी का जीवन। गांधी का जीवन इस बार के गणतंत्र दिवस की थीम थी, सत्तरवें गणतंत्र दिवस की। इसकी थीम इसलिए रखी गई क्योंकि इस बार 2019 में गांधी जी की 150वीं जयंती मनाई जाएगी, तो श्रद्धांजलि स्वरूप गांधी जी का जीवन ये थीम रखी गई है गणतंत्र दिवस की। गणतंत्र दिवस पर इस बार के जो गेस्ट थे या मुख्य अतिथि थे वो कौन थे? दक्षिणी अफ्रीका के राष्ट्रपति सिरिल, सिरिल रामफोसा। सिरिल रामफोसा इस बार के चीफ गेस्ट थे। ये ऐसा दूसरी बार हुआ, इससे पहले उन्नीस सौ पचानवे में अफ्रीका के जाने माने नेता जिसको सब जानते हैं नेल्सन मंडेला जी भारत के मुख्य अतिथि रहे थे। तो ये दक्षिण अफ्रीका के दूसरे नेता थे जो भारत के गणतंत्र दिवस के मुख्य अतिथि रहे, सिरिल रामफोसा। ये हम सबको पता है कि 26 जनवरी 1950 को हमारा संविधान लागू हुआ था। इसके साथ ही एक इंपॉर्टेंट न्यूज और है कि सत्तरवां गणतंत्र दिवस के उपलक्ष्य में हमारे रक्षा मंत्रालय ने, किसने, हमारे रक्षा मंत्रालय ने एक मोबाइल ऐप लॉन्च किया, आरडीपी इंडिया 2019, आरडीपी India 2019, Republic day programme 2019। इस ऐप के, के पर जा कर के हम देख सकते हैं कि क्या क्या झांकियाँ और उसकी झलकियाँ देख सकते हैं। तो किसने लॉन्च किया आरडीपी 2019? रक्षा मंत्रालय ने लॉन्च किया और इस पर अपन जा कर के देख सकते हैं कि भाई कौन कौन से प्रोग्राम है गणतंत्र दिवस से संबंधित जो भी प्रोग्राम थे उसके बारे में। इस गणतंत्र दिवस पर कुछ क्या कुछ नया रहा उसके बारे में कुछ फैक्ट्स हम कवर करेंगे। तो सत्तरवें गणतंत्र दिवस की सबसे खास बात थी लेफ्टिनेंट भावना कस्तूरी। लेफ्टिनेंट भावना कस्तूरी महिला अधिकारियों एक सौ चौवालीस पुरुषों अधिक पुरुषों की टुकड़ी का नेतृत्व करने वाली पहली महिला अधिकारी थी लेफ्टिनेंट भावना कस्तूरी बन गई हैं। तो लेफ्टिनेंट भावना कस्तूरी भारतीय सेना के इतिहास में यह पहली बार हुआ है जब कोई महिला पुरुष सैन्य टुकड़ी का नेतृत्व किया और उस महिला का नाम क्या था, भावना कस्तूरी। इसके अलावा आसाम राइफल की, आसाम राइफल की एक अखिल महिला टुकड़ी ने भी इस स्वतंत्रता गणतंत्र दिवस समारोह के अंदर भाग लिया। तो आसाम राइफल को जो कि नॉर्थ ईस्ट का प्रहरी भी जिसको बोलते हैं, उत्तर पूर्व का प्रहरी या फिर इसको उत्तर पूर्वी लोगों का दोस्त मित्र भी कहते हैं, ठीक है। तो आसाम राइफल जो भारत की सबसे पुरानी अर्धसैनिक बल है उसकी महिला टुकड़ी ने इसके अंदर पार्टिसिपेट किया। 2012 में आसाम राइफल में महिलाओं के लिए खोला गया तो पहली महिला टुकड़ी 2019 के गणतंत्र दिवस समारोह में भाग लिया।
इसके अलावा यहाँ पर M seventy seven K nine Vajra howitzer तोप का भी और इसके अलावा medium range surface to air missile M R S M का भी प्रदर्शन किया, एस सेवन ट्रिपल सेवन और के नाइन वज्र का। इसके अलावा जो हमारे नो एयरफोर्स के जो विमान है, जोधपुर हवाई अड्डे से जो उड़ान भर के दिल्ली पहुंचते हैं, वो सुबह सुबह सुना भी होगा, आवाज़ आती है, तो उसमें पहली बार जो विमान पार्टिसिपेट किए विमान, उसके अंदर पहली बार बायोफ्यूल यूज किया गया, जैव ईंधन का उपयोग किया गया। हमारे एयरफोर्स के विमानों के अंदर पहली बार जैव ईंधन का उपयोग किया गया गणतंत्र दिवस की परेड के अंदर। इसके अलावा जो इंडियन नेशनल आर्मी थी, भारतीय राष्ट्रीय सेना, ठीक है, या आज़ाद हिंद फौज जो थी, उसके चार पूर्व सैनिकों ने भी इसके अंदर पहली बार पार्टिसिपेट किया। आज़ाद हिंद इंडियन नेशनल आर्मी की स्थापना रास बिहारी बोस ने 1942 में की थी दक्षिणी पूर्व एशिया में। इसके अलावा जो मार्शल टून है वो भी इस बार नहीं थी। मार्शल टून पहले तो वो अमेरे वो विदेशी टून मार्शल टून बजाते थे, इस बार शंखानंद शंखानंद ट्यून पहली बार स्वतंत्रता सॉरी गणतंत्र दिवस की परेड में बजाएगी। तो ये फैक्ट अपने को भावना कस्तूरी मैडम, शंखानंद टोन, इसके अलावा बायोफ्यूल यूटिलाइजेशन किया गया, आसाम राइफल की महिला टुकड़ी ने पार्टिसिपेट किया। इसके अलावा गणतंत्र दिवस की पूर्व संध्या पर भारत रत्न पद्म पुरस्कार की घोषणा की जाती है। इस बार भारत रत्न पुरस्कार की घोषणा की गई और तीन व्यक्तियों को भारत रत्न पुरस्कार दिया गया। इसके बारे में ज़्यादातर अपडेट तो आप सबके पास है ही, बस फास्ट इसका रिकैप अपन लेंगे। भारत रत्न एक तो भारत का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार, गणतंत्र का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है। दो जनवरी उन्नीस सौ चौवन से इसकी शुरुआत की गई थी, ठीक है। इसके लिए जाति, व्यवसाय, पद, लिंग के आधार पर कोई भी इसके अंदर भेदभाव नहीं किया जाता, ठीक है। इस बात का कोई भी लिखित प्रावधान नहीं है कि भारतीय नागरिकों को दिया जाएगा, विदेशियों को नहीं दिया जाए, विदेशियों को भी ये दिया जाता है। उच्चतम सेवा के लिए ये दिया जाता है। और जो हमारा मूल अधिकार है अनुच्छेद अट्ठारह, वो कहता है कि भाई कोई भी पदवी अपन अपने नाम के आगे यूटिलाइजेशन नहीं कर सकते, लेकिन इसमें ऐसा बताया गया कि इंट्रोडक्शन के लिए भारत रत्न का नाम यूज कर सकता है। तो ये आर्टिकल अट्ठारह भी भारत रत्न से रिलेटेड है, जो हमारा फंडामेंटल राइट है। इसके बारे में कुछ फैक्ट्स। उन्नीस सौ चौवन में भारत रत्न की घोषणा की गई थी पहली बार, उसमें सी राजा गोपालचारी, सर्वपल्ली राधाकृष्णन और सी वी रमन को पहली बार तीन व्यक्तियों को ये पुरस्कार दिया गया था। 1955 में ये पुरस्कार मरणोपरांत लोगों को दिए जाने लगा, ठीक है। और 2013 में पहली बार खेल क्षेत्र को भी इससे जोड़ा गया और इसमें सचिन तेंदुलकर को ये पुरस्कार दिया गया। सचिन तेंदुलकर के साथ सी एन राव को ये पुरस्कार दिया गया था। इसके तहत कोई राशि नहीं दी जाती, केवल एक प्रमाण पत्र और एक पदक दिया जाता है, ठीक है। इसमें सरकारी विभाग से उनको सुविधाएं मिलती है और जो प्रेसिडेंशियल गार्ड होता है उसके अंदर उनको प्रियोरिटी दी जाती है। किसी वर्ष विशेष में अधिकतम तीन लोगों को ये पुरस्कार दिए जाते हैं। सबको पता ही है, नानाजी देशमुख, प्रणब मुखर्जी सर जो भारत के तेरहवें राष्ट्रपति थे, प्रणब मुखर्जी भारत के तेरहवें राष्ट्रपति थे, व्यक्तिक्रम के हिसाब से बारहवें राष्ट्रपति थे। साथ में वो किसको दिया गया है, नानाजी देशमुख जी को दिया गया है, प्रणब मुखर्जी को दिया गया है, भूपेन हजारिका जी को ये पुरस्कार दिया गया है। इसके अलावा भारत रत्न के साथ साथ पद्म पुरस्कारों की घोषणा की जाती है, पद्म विभूषण, पद्म भूषण और पद्मश्री। तो उससे संबंधित कुछ फैक्ट्स हम कवर करेंगे। पद्म विभूषण इस बार चार लोगों को दिया गया है, किस किस को? एक तो लोक कलाकार तीजन बाई, तीजन बाई छत्तीसगढ़ की लोक कलाकार है तीजन बाई। इसके अलावा जिबूती, कहाँ के राष्ट्रपति को ये पुरस्कार दिया गया है? जिबूती के राष्ट्रपति को, तो ये ध्यान रखना, जिबूती के राष्ट्रपति को पद्म विभूषण दिया गया है। उनका नाम क्या है? इस्माइल उमर गुलेह। इस्माइल उमर गुलेह कहाँ के राष्ट्रपति? इस्माइल उमर गुलेह जिबूती के राष्ट्रपति, जिनको पद्म विभूषण दिया गया है। इसके अलावा एल एंड टी इंडिया के chairman A M Naik, Manik Bhai Naik, इसके अलावा लेखक बलवंत मोरेश्वर, बलवंत मोरेश्वर, ए एम नाइक, इस्माइल उमर गुलेह और तीजन बाई, इन चार लोगों को पद्म पुरस्कार, पद्म विभूषण दिया गया। इसके अलावा पद्म भूषण चौदह लोगों को दिया गया है और पद्मश्री चौरानवे लोगों को दिया गया। तो टोटल 112 लोगों को ये पद्म पुरस्कार दिए गए, चार लोगों को पद्म विभूषण, चौदह लोगों को पद्म भूषण और चौरानवे लोगों को पद्मश्री। इसके अंदर टोटल 112 लोगों में 21 महिलाएं हैं, 11 विदेशी हैं और तीन ऐसे लोग हैं जिनको मरणोपरांत ये पुरस्कार दिया गया। सबसे खास बात यह है कि एक ट्रांसजेंडर महिला को भी ये पद्म पुरस्कार दिया गया, पद्मश्री पुरस्कार दिया गया, तो उनका नाम हम डिस्कस करेंगे आगे, ठीक है। इसके बारे में खेल से संबंधित किस किस खिलाड़ियों को पद्म पुरस्कार दिए गए उनको अपन कवर कर लेते हैं। तो उन्नीस सौ चौरासी के अंदर पहली जो भारतीय महिला थी, हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं कि पहली भारतीय महिला जो माउंट एवरेस्ट की चोटी फतेह करने वाली बछेंद्री पाल को पद्मश्री पहले दिया जा चुका था, इस बार उन बछेंद्री पाल मैडम को पद्म भूषण पुरस्कार दिया गया। इसके अलावा बजरंग पूनिया जिन्होंने राष्ट्रमंडल खेले और एशियाई खेलों में पैंसठ किलोग्राम में गोल्ड मेडल जीता था, उनको पद्मश्री पुरस्कार दिया गया। इसके अलावा गौतम गंभीर को पद्म श्री पुरस्कार दिया गया है। फुटबॉल में सुनील छेत्री को पद्मश्री पुरस्कार दिया गया है। टीटी में अचल शरद कमल, अंचल शरद कमल को पद्मश्री पुरस्कार दिया गया है। शतरंज में द्रोणावली हरिका को पद्म पुरस्कार, पद्मश्री दिया गया है। महिला तीरंदाज बोम्बाला, बोम्बाला देवी को पद्मश्री पुरस्कार दिया गया, बोम्बाला देवी। कबड्डी खिलाड़ी अजय ठाकुर को और महिला बास्केटबॉल खिलाड़ी प्रशांति सिंह को पद्मश्री। तो ये खिलाड़ियों का नाम ध्यान रखना, प्रशांति श्री महिला बास्केटबॉल खिलाड़ी हैं, बोम्बाला महिला तीरंदाज खिलाड़ी हैं, शरद खिलाड़ी शतरंज के खिलाड़ी द्रोणावली हैं, अचल शरद कमल को तो सब जानते हैं, टीटी खिलाड़ी है। ये नाम अपने को ध्यान में रखने हैं भाई इनको पद्मश्री मिला और बछेंद्री पाल मैडम को पद्म भूषण पुरस्कार दिए गए। ट्रांसजेंडर जो महिला है वो पहले ट्रांसजेंडर भारत ट्रांसजेंडर महिला है जिनको पद्मश्री पुरस्कार दिया गया और वो महिला का नाम क्या है? भारतनाट्यम नृत्यांगना है, नर्तकी नटराज, नर्त नर्तकी नटराज, नर्तकी नटराज को ये पुरस्कार दिया गया। और कौन से नाट्य ये करते हैं? भारतनाट्यम से जुड़ी हुई, तो ये अपने को ध्यान में रखना है। इसके अलावा कुछ स्पोर्ट्स की न्यूज़ में साइना नेहवाल ने इंडोनेशिया मास्टर्स खिताब जीत लिया। हालांकि कैरोलिन मारिना से वो बार बार हारी थी, उस बार वो हार्ट होने की वजह से हट गई, लेकिन इंडोनेशिया मास्टर जीतने वाली पहली महिला खिलाड़ी बन गई है साइना नेहवाल, ये ध्यान रखना, पीवी सिंधु नहीं, ठीक है। इसके अलावा ऑस्ट्रेलियन ओपन खत्म हो गया, तो ऑस्ट्रेलियन ओपन का पुरुष सिंगल्स का खिताब जीता है नोवाक जोकोविच ने राफेल नडाल को हरा करके सातवीं बार ये पुरस्कार जीत लिया है। इसके अलावा रोजर फेडरर का उन्होंने ये रिकॉर्ड तोड़ दिया है। इसके अलावा अगर महिला वर्ग के अंदर बात करें तो Naomi Osaka Naomi Osaka, Japan के नाओमी ओसाका तो नोवाक जोकोविच और नाओमी ओसाका ने ऑस्ट्रेलियन ओपन जीत लिया। इसके अलावा ऑक्सफोर्ड के डिक्शनरी में एक नया शब्द जोड़ा गया, नारा नारी शक्ति 2018 के लिए Hindi word of the year घोषित किया गया है। नारी शक्ति को Hindi word of the year घोषित किया गया है ऑक्सफोर्ड द्वारा। इसके अलावा जो हम पहले बता चुके थे कि बिना इंजन के ट्रेन ट्रेन 18 जो चलाई गई थी, वो भारत की सबसे हाईएस्ट स्पीड से दौड़ने वाली 160 किलोमीटर प्रति घंटे दौड़ने वाली ट्रेन का नाम बदल दिया गया और उनका नाम रखा गया वंदे मातरम एक्सप्रेस। तो पूछे भारत की सबसे तेज गति से दौड़ने वाली ट्रेन कौन सी? वंदे मातरम एक्सप्रेस। और इसको बनाया गया कहाँ से? ये पूर्णतः स्वदेशी निर्मित ट्रेन है। इंटीग्रल कोच फैक्ट्री चेन्नई में इसका निर्माण बीस महीनों के अंदर कर लिया गया है। पूर्णतः hundred percent make in India से बनाई गई है और ये ऊर्जा कुशल है क्योंकि इसके अंदर एलईडी लाइटें लगाई गई है, बिना इंजन से चल रही है। इसके अलावा इसके अंदर बायो टॉयलेट्स भी हैं। तो ये भारत ट्रेन अट्ठारह का नाम वंदे मातरम ट्रेन ध्यान रखना। इसके अलावा जो दो सोर्स है, सार्स है या ग्रोस एंटीगोना, इस सार्स को राज्य पशु का दर्जा दे दिया यूपी ने। तो इसलिए इसके बारे में कुछ बात कर लीजिए दुनिया का सबसे लंबा उड़ने वाला पक्षी है कौन? The source, ठीक है। और भारत का एकमात्र निवासी प्रजनन क्रेन है ये। अगर International Union of Conservation of Natural Resources की बात करें तो उसकी रेड डाटा बुक में इसकी स्थिति कमजोर है और ये दक्षिणी पूर्वी एशिया के अंदर मिलता है। इसके अलावा सीरियस फ्रॉड इन्वेस्टिगेशन ऑफिस, गंभीर धोखाधड़ी जांच कार्यालय चर्चा में रहा, तो कौन से मंत्रालय के अंडर में आता है? कॉर्पोरेट मामलों के मंत्रालय के अंडर में ये आता है, कॉर्पोरेट मामलों के मंत्रालय के अंडर में आता है। और इसकी नरेश चंद्र समिति की सिफारिश के आधार पर serious fraud fraud investigation office की स्थापना 2003 के अंदर की गई थी कॉर्पोरेट मंत्रालय के अंदर। वैधानिक है, ठीक है, और 2017 में इसको गिरफ्तारी के अधिकार भी दिए गए हैं। इसके अलावा एक है जीरा लेनोन, जीरा लेनोन, जीरा लेनोन क्या एक फंगल विष है, तो ये ध्यान रखना है कि जीरा लेनोन क्या है, एक फंगल विष है जो गेहूं है, मक्का है, इसके अंदर क्या है, एक बीमारी पैदा करता है जीरा लोनिन। तो जीरा लोनिन कवक विष है जो गेहूं मक्का के अंदर बीमारी पैदा करता है। That is our today's lecture series, hope so you like it and share it, और अपना जुड़ाव इसे बनाए रहेंगे। सबसे पहले तो 700 लोग इस परिवार से जुड़ चुके हैं, उन सबका आभार, उनका बहुत बहुत धन्यवाद। और हमें आशा और उम्मीद है कि हम इस मिशन को और आगे बढ़ाएंगे। आज का जो पहला सवाल है वो पद्म विभूषण पुरस्कार, पद्म विभूषण पुरस्कार जिबूती के राष्ट्रपति को दिया गया है, तो जिबूती के राष्ट्रपति का क्या नाम है? पहली ट्रांसजेंडर महिला का क्या नाम है जिनको पद्म पुरस्कार दिया गया है, पद्मश्री पुरस्कार दिया गया है, पहली ट्रांसजेंडर महिला। तीसरा जो क्वेश्चन है, भारत की सबसे तेज चलने वाली ट्रेन 18 का नाम बदल करके क्या कर दिया गया है। चौथा जो क्वेश्चन है वो पद्म विभूषण पुरस्कार तीजन बाई को दिया गया है, वो कौन से राज्य से संबंधित है? तीजन बाई को दिया गया है, वो कौन से राज्य से संबंधित है? और पांचवा क्वेश्चन, सत्तरवें गणतंत्र दिवस की थीम क्या है? सत्तरवें गणतंत्र दिवस की थीम क्या है? होप सो आप सब जल्दी जल्दी रिप्लाई देंगे। Thank you, thank you so much.